दो पॉलिटिकल पार्टीज और हैं जो हरियाणा में वोट मांग रही हैं, मतलब हैं तो कई, मैं उन दो पे आपके स्पेसिफिक रिमार्क्स चाहता हूँ। बसपा ने आईएनएलडी के साथ किया है और आज़ाद समाज पार्टी ने जजपा के साथ।
जी।
तो ये आज़ाद समाज पार्टी और जजपा के गठजोड़ का आपको लगता है कुछ डेंट होगा?
नहीं, क्योंकि जो मेन कैरियर पार्टी है और जजपा और साथ में आज़ाद जी की पार्टी है। देखिए, आज़ाद जी की पार्टी अभी फ्लेजलिंग पार्टी है, नई पार्टी है।
हम्म।
He is young, he is energetic, लेकिन अभी मुझे लगता नहीं कि उनका हरियाणा में कुछ इतना ज़्यादा। और फिर दूसरी जो कैरियर पार्टी है जिनके साथ गठजोड़ किया है, वो आज के दिन एकदम लोएस्ट नादिर पर है।
हम्म।
दस साल जो उनकी कारगुजारी रही, दस सीटें जीतने के बाद सरकार के साथ जुड़ गए किसान आंदोलन में, क्योंकि इनकी लेगेसी जो है वो किसानों की है एक उस तरह की, उसमें किसानों के साथ ना खड़ा होकर सत्ता पक्ष के साथ खड़ा होना, जो शायद अब दे एडमिटिंग इट, तो उन वो लोएस्ट उस पर हैं आज के दिन।
जी। हम्म।
तो वो मुझे लगता नहीं कि विशेष कुछ उनको मिलेगा। दूसरा है जो लोकदल और बसपा, बसपा की रेलेवेंस काफ़ी कम हो गई है। आपने देखा यूपी में भी, तो उसका असर हरियाणा में भी पिछले कुछ सालों में काफ़ी कम नज, होता नज़र आया है।
पर समर्थक कह रहे हैं कि आकाश आनंद के आने के बाद हो सकता है कि पार्टी पुनर्जीवित हो।
अब अब आगे समय बताएगा क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन आज के दिन इतना नज़र नहीं आ रहा है।
हम्म। आपकी मायावती जी से बात मुलाकात होती है?
नहीं, नहीं,
संसद में जब थे आप लोग साथ में?
उस समय अलग था, राज्यसभा में थे, हाँ, तब वहीं पे आते जाते हेलो हेलो हाय, हाँ, बस उससे ज़्यादा तो नहीं।
हम्म। बस हेलो हाय,
लेकिन रही बात लोकदल की, जो इनका गठजोड़ है, लोकदल भी अब देखो जो एक बार रूलिंग पार्टी रहा हो फिर उसके ऐसे एकदम टूट जाए, फ्रैक्चर हो जाए, हाँ, तो उन्होंने they lost out a lot.
परिवार में ही टूट हो गई।
तो आज के दिन थोड़ा बहुत है उनका, मैं ये नहीं कहती कि बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, है उनका थोड़ा बहुत, लेकिन अब वो अब हाँ नहीं, लेकिन गढ़ वो congress का भी था।
हम्म। खासतौर पे आप जहां से सांसद हैं वो तो उनका गढ़ होता था, सिरसा और उसके आसपास का इलाका।
I I will correct you on that.
नहीं तो दोनों के गढ़ हो सकते हैं भाई, पांच साल आपका पांच साल उनका, एक तो पलटा रहता था।
हमारा भी गढ़ था, हमारा भी हमारा भी गढ़ था वो, और पीछे हम जीते भी हैं वहाँ से, हमारे एमएलए भी जीते हैं, तो ऐसी बात नहीं है।
हाँ। हम्म।
उनका भी अब वो बात नहीं रही। देखो जो एक एक समय था जैसे आपने याद किया 87 का समय था, जो देवीलाल का था, उसके बाद भी इनकी सरकार रही हरियाणा में।
98 में आप इन्हीं के कैंडिडेट से हारी भी थी।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली कई कई बार बल्कि हारे हैं हम इनसे, congress पार्टी हारी है, मैं खुद भी हारी हूँ, इनकी सरकार भी रही।
हम्म। हम्म।
फिर हम 2005 में हम फिर जीते, तो इनका रहा। लेकिन उसके बाद इन्होंने खुद अपने आप को जैसे परिवार, पारिवारिक पार्टी ही थी ये तो, क्षेत्रीय पार्टी भी क्या कहें, पारिवारिक पार्टी थी, तो वो अपना खुद देखें अब कैसे <laughs> क्या उन्होंने अपनी जगह बनानी है।
हम्म।
That's their problem, not mine, not ours.
गढ़ की और असर की बात हुई तो मुझे गुरमीत राम रहीम की पेरोल याद आ गई, फिर फिर से मिल गई है।
चुनाव के समय। <laughs>
सिरसा के इलाके में ज़्यादा ही असर रहता है।
नहीं, इतना ज़्यादा भी नहीं है। देखो लोग भी देखते हैं।
What do you think about him, Gurmeet Ram Rahim?
देखो हमारे देश में, समाज में बहुत से इस तरह के सेक्ट्स समझें या कुछ भी कहें, पंजाब में भी हैं, हरियाणा में भी हैं, हमारे कई जगह ये डेरे, डेरा टाइप होते हैं। तो ये दे ग्रो, कुछ लोगों को अट्रैक्ट करते हैं, कुछ गरीब लोग हैं, कोई जगह ढूंढते हैं, वहाँ पे अट्रैक्ट करते हैं। लेकिन फिर बात ये आ जाती है कि उनको सामाजिक रूप से रिफॉर्म एक करना चाहिए उनको, जो कि जैसे नशा छुड़वाएं, ये भी नहीं और भी हैं डेरे, नशा छुड़वाना, अच्छा उनको कोई सीख देना, वहाँ तक ठीक है। लेकिन जब राजनीतिक रूप से इंटरफियरेंस करने लग जाएं तो अल्टीमेटली देखिए लोकतंत्र लोकतंत्र है।
Hmm hmm
तो लोकतंत्र में चाहे पहले सामंतवादी लोग रहे हों या अब इस तरह के लोग हों, वो राजनीति में जब इंटरफेयर करने लग जाते हैं तो फिर दिक्कत आती है उनको भी, लोगों को भी।
हम्म दखल देते थे ये सारे डेरे।
नहीं, आप, आपने देखा पीछे फरमान फरमून इस तरह के सारे नहीं होते, ऐसे सब नहीं होते, पर कुछ होते हैं तो उनको फिर दिक्कत आती है।
चलिए, आपने इतना समय दिया जी।
And I and I do feel, देखो जहाँ तक डेरों की बात है, कुछ लोग अच्छा काम भी करते हैं और वो करें। समाज में रिफॉर्मर्स की, सोशल रिफॉर्मर्स की, इनकी सबकी ज़रूरत होती भी है। एवरीथिंग कांट बी
गुरमीत राम रहीम अदालत से सजा पाया हुआ अपराधी है।
सजा याफ्ता हैं, बिल्कुल हैं, तो मैं सिर्फ उनकी नहीं करी, मैंने कहा ये स्पेस है एक जो सोशल रिफॉर्मर्स की, लेकिन जब उससे अलग हो जाते हैं और ये कल्ट बन जाते हैं, then that cult can be, वो हाँ, वो दो धारी तलवार है फिर।
हम्म जी। हम्म और अपने आप को कानून से परे समझने लगे।
देखो कानून से ऊपर और लोकतंत्र से ऊपर कोई भी नहीं हो सकता। और ये कई बार हाँ, सेंसिटिव मामला कि वोट की राजनीति के कारण हम ये करें या वो करें, I think that is wrong.
हम्म
लोकतंत्र लोकतंत्र है और लोकतंत्र में लोगों का वर्चस्व होना चाहिए।
हम्म
किसी भी तरह का सामंतवाद की जगह नहीं है लोकतंत्र में।
हम्म। ये पार्टी के भीतर के आपके मित्रों के लिए भी इशारा है क्या, सामंतवाद की जगह नहीं है?
देखो congress में सामंतवाद की वो नहीं, ठीक है, कई बार कुछ प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, कई बार वो ज़्यादा काबू कर लेते हैं। लेकिन लोकतंत्र है, समय के साथ तो आपने देखा है कि कोई भी हमेशा तो कुछ रहती नहीं है चीज़।